जैसा कि मैंने कल के व्लॉग में बोला था कि कल से आपको अच्छे व्लॉग देखने को मिलेंगे, यानी कि आज से आपको अच्छे व्लॉग देखने को मिलेंगे, और वही कोशिश करें कि आज कुछ आपको अच्छी तरीके से दिखाएं, कुछ वर्थ दिखाएं ना। तो दरअसल अभी क्या है कि अभी थोड़ा सा इधर दुकान की तरफ में आ रखा था आ, क्योंकि मेरा एक पैन कार्ड आ रखा है, बोला डॉक्यूमेंट आ रखा है बाई पोस्ट, तो उसे लेने आ रखा था। एक बार उसे रिसीव करते हैं और फिर चलते हैं घर ना वापस। यार बड़ी परेशानी है भाई। दरअसल मैं आया था, मुझे लगा कि यहाँ पर डाक पहुँची है, यानी कि पोस्ट यहाँ पर आ रखी है, लेकिन अनफॉर्चुनेट बोला वो गड़ियाओं में आ रखी है, बोला तो गड़ियाओं लेने के लिए जाना है। फाइनली गड़ियाओं में पहुंच चुके हैं। वैसे तो मैंने इससे कुछ पहले वाले ब्लॉग्स में भी बताया था इस जगह को कि साथ में नदी बह रही है, अच्छा खासा मतलब एरिया है ना, कि साथ में यहाँ पर खेत हैं जिनमें कि अच्छी तरीके से खेती करी जाती है। लेकिन जो भी है यहाँ पर आने के बाद में, मतलब इस एरिया में आने के बाद में काफ़ी अच्छा लगता है, क्योंकि नदी बह रही है और इस तरफ में हरे भरे खेत हैं यार। अभी दरअसल इन खेतों में गेहूँ बो रखा है और साथ ही साथ में आप नदी भी देख सकते हैं। नदी दरअसल पानी तो नहीं दिख रहा होगा, लेकिन पानी की काफ़ी बड़ी आवाज़ सुनाई दे रही होगी यार। तो अभी हम जाने वाले हैं इस साइड में, यहाँ से वैसा दिखाई नहीं दे रहा आपको, थोड़ा बहुत जो उधर घर दिखाई दे रहे हैं ना उनसे और आगे को है। आ, इस पहाड़ी की वजह से कहीं ना कहीं वो एरिया दिखाई नहीं दे रहा है। लेकिन जो भी है पोस्ट ऑफिस का वर्क है, उसे घर पे डिलीवर करना चाहिए था। चलो कोई बात नहीं, इसी बहाने घूमने तो आ गए यहाँ पे। <laughs> और ये है गड़ियाओं की यहाँ पर प्राइमरी स्कूल, और जो वोटिंग होते हैं जितने भी होते हैं वो यहीं पर होते हैं। और यहाँ से ऊपर को जाते हैं मल्ला गड़ियाओं का जो रास्ता है ना वो इस चोटी से होते हुए जा रहा है। जैसे धूप लगती है ना तो धूप में भाई अगर ऊपर को जाते हैं ना तो हालत ख़राब हो जाती है, मतलब ना, चाहे ठंडियों का ही टाइम क्यों ना हो, मतलब बहुत ही गंदे वाली धूप लगती है लिटरली, मतलब हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। मेरे ताऊ जी का घर है ऊपर ना, तो वहाँ पर कई बार मैं जाता था उनके घर पे, तो बुरे हाल हो जाते थे भाई, और गर्मियों के टाइम पे तो और ज़्यादा। <laughs> तो ये देखो नदी साथ साथ में, इस वाली नदी में ना दरअसल मच्छियाँ नहीं है, मच्छियाँ मिलेंगी आपको जो नीचे बड़ी नदी है जिसको कि हम क्रॉस करके आए थे, उस वाली नदी में काफ़ी अच्छी खासी मच्छियाँ भी होती हैं। के ठीक बीचों बीच पहुँच चुके हैं। और यहाँ से दरअसल एक गांव का जो एरिया है ना, ये गौशाला का एरिया बेसिकली ना, जितने भी लोगों की छन होती है या फिर जो गौशाला ही कह सकते हैं, गौशाला ही कहते हैं वैसे तो, वो वाला एरिया है। तो यहाँ पर जितने भी घर दिखेंगे आपको वो पूरे के पूरे मिट्टी पत्थर के बने हुए दिखेंगे, जिनमें कि गाय बच्चियों को बांधा जाता है बेसिकली। और धूप की बात करो, धूप बहुत तेज़ लग रही है, बहुत तेज़। <laughs> यहाँ से उस चोटी में मेरा गांव दिखाई दे रहा है तिमलखाल, यहाँ से काफ़ी अच्छा तरीके से दिखाई देता है, मतलब लगता है कि पीक में है ना ऊपर, लेकिन जैसे मेरे गांव में जाते हैं तो वहाँ से सब कुछ चीज़ें चेंज हो जाती है, दिखावा है। <laughs> तो जिस जगह पर आना था हमें उस जगह पर पहुंच चुके हैं। दरअसल नीचे से ऊपर आते हुए थोड़ी बहुत चढ़ाई है, लेकिन चलेगा, इतना कोई दिक्कत नहीं है। हमें जाना है बेसिकली यहाँ पर इस घर पे ना, यहीं पर पोस्ट ऑफिस है और उसी के साथ में नीचे खेत देख सकते हैं ना। इनमें दरअसल अभी के टाइम पर पूरा का पूरा गेहूँ हो रखा है और ये ऊपर के खेतों में दरअसल हल लगा रखा है बेसिकली ना, हम बुआई कहते हैं, बवाई कहते हैं बेसिकली। तो वो हो रखी है, अभी रिसेंटली हुई थी कुछ टाइम पहले, तो शायद इनमें बीज बो दिया, पता नहीं क्या बो रखा है, मुझे लगता है चावल बो रखे हैं शायद ना। और अब देखो यहाँ से गड़ियाओं का जो वैली दिख रही है थोड़ी बहुत, यहाँ से गांव तो नहीं दिख रहा पूरा, लेकिन जो थोड़ा बहुत एरिया दिखता है जैसे कैमरे में दिख रहा है ना बेसिकली, वो बेसिकली बिल्कुल भी रियलिटी नहीं है। जैसे कैमरे में तो बहुत ही अच्छा दिख रहा है, लेकिन भाई रियल में अगर यहाँ पर आते हो ना तो बिल्कुल ही आपको अलग ही देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर इस तरीके से दिख रहा होगा ना कि पहाड़ी बड़ी खूबसूरत है, लेकिन बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। ये बहुत ऊंचाई है और उसी के साथ में यहाँ पर मतलब थोड़ा ऊपर चोटियों पर ना सूखी मतलब सूखापन सा आ रखा है बेसिकली, वही सब चीज़ें हैं। वो चलते हैं और अपना जो काम है उसे कंप्लीट करते हैं पहले। तो पोस्ट ऑफिस में अपना काम कंप्लीट करके आ चुके हैं और अभी तल्ला गड़ियाओं के बीच गांव में, उधर ही मैंने बीच गांव बोला था सेंटर यानी, लेकिन अभी हम ना मेन गांव है जो जहां पर लोग रहते हैं उस एरिया में है। तो ये यहाँ पर गांव देख सकते हैं यार, गड़ियाँ, ये तल्ला गड़ियाओं का काफ़ी बड़ा एरिया है, काफ़ी सारी फैमिलीज रहती हैं यहाँ पे। और इस एरिया को देख सकते हैं कितना खूबसूरत है यार। अच्छा पैथर बटन है। और जो अपना गांव दिखाई दे रहा है उधर वो चोटी पर दिखाई दे रहा है अपना घर, यहाँ से साफ दिखाई दे रहा है, वाइट कलर का ना चमक रहा है भाई। <laughs> बढ़िया तरीके से लग रहा है यहाँ से। मतलब ये है ना कि यहाँ से काफ़ी हाइट में हमारा गांव, तो काफ़ी यहाँ से ऐसा लगता है कि यार काफ़ी अच्छी जगह होगी, काफ़ी बड़ी, वैसा जगह बढ़िया है, लेकिन फिर भी यहाँ से काफ़ी अच्छा एक्सपेक्टेशंस रहती है। तो ये दिखाई दे रहा है तल्ला गड़िया और ऊपर को दिखाई दे रहा है चोटी में ऊपर को मेला गड़िया उस साइड में। दरअसल नीचे से अच्छे घर नहीं, मतलब अच्छी तरीके से घर नहीं दिखाई दे रहे। अगर हम थोड़ा सा इस साइड से दिखाएंगे ना तो अच्छी तरीके से दिखाई देगा, लेकिन अभी हम थोड़ा सा डाउन में आ गए हैं बेसिकली। तो यहाँ से ये गड़ियाओं की वैली देख सकते हैं, वैली कितनी खूबसूरत दिखाई दे रही है ना। और इस साइड में पूरा ऊपर तक तल्ला गड़िया है दरअसल, यहाँ से काफ़ी बढ़िया दिखाई दे रहा है। और जो थोड़ी देर पहले मैं आपको बोल रहा था ना कि छन का एरिया है, गौशाला का एरिया है, तो नीचे से तो नहीं दिखाई देता, लेकिन ऊपर से थोड़ा बहुत दिखाई देगा। और थोड़ा वहाँ नीचे जब मैं बिल्कुल वहाँ मंदिर के सामने पहुँचूंगा ना तो वहाँ से भी ये एरिया दिखाई देगा। तो ये वाला एरिया बेसिकली जहाँ पर गौशालाएँ होती हैं, यानी कि सारे गांव की गौशालाएँ होती हैं यहाँ पे ना। तो ऐसा करते हैं अभी चलते हैं आगे को और नीचे से ऊपर को दिखाएंगे आपको। नीचे से ऊपर को काफ़ी अच्छा दिखाई देगा, बढ़िया दिखाई देगा। तो इस एरिया में जैसे ही आते हैं ना आपको बहुत पुराने पुराने घर देखने को मिलेंगे, जो कि यहाँ पे पुराने ट्रेडिशन घर होते थे ना, जिस तरीके से पहाड़ी घर, तो उसी तरीके से आपको पूरा का पूरा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर ये छोटे छोटे घर हैं। अब ये तो पता नहीं है कि पहले इनमें लोग रहते थे कि नहीं रहते थे, लेकिन अभी के टाइम पे गाय भैंसें रहती हैं बस। <laughs> तो ये देखो क्या खूबसूरत दिखाई दे रहा है, pahadi lifestyle and culture. तो नमस्ते सिर्फ बछड़ा आना चाहिए तुम्हारे मन को।
नमस्ते नमस्ते। हाँ बाबा बचरा आना सी दिन ते जना को देख तो फूड खाई तो कि मन खान बोल हैं।
हाँ तुम्हारे खाल जाने की थोड़ा तुम्हारे खाल भेजे ही होती कि।
हाँ नमस्ते।
नमस्ते नमस्ते बहुत नमस्ते। तो ये है लोग दरअसल अभी ना घास लेकर आ रहे हैं जंगलों से। क्या के बटन लाना छाया?
डांडा बटन।
अच्छा द्वारी बटन है। तो लोग इस तरीके से पहाड़ों में घास लेकर आते हैं अपने गाय बच्चियों के लिए ना, दूर दूर से लेके आते हैं। ये लोग दरअसल इस वाली पहाड़ी से लेके आ रहे हैं, इसके लिए यहाँ पर द्वारी कहा जाता है, मतलब इस वाले एरिया के लिए ना। और ये वाला एरिया देखो बड़ा खूबसूरत दिखाई देता है। एक घर बना बीच में, बहुत ही बढ़िया जगह में बना है और चारों तरफ खेत हैं, हरियाली छा रखी है बस। तो गडीगांव से आ चुका हूँ वापस, यानी कि अपने गांव में। जस्ट अभी थोड़ी देर पहले ही लंच किया है, तो मैंने सोचा यार थोड़ा सा वॉक करके आते हैं। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ कि खाने के बाद तुरंत आराम नहीं करना चाहिए, थोड़ा सा वॉक कर लेनी चाहिए, तो वही सब चीज़ें कर रहा हूँ। दरअसल गडीगांव में ना कई ऐसे पार्ट हैं जिनको हम मतलब एक जगह से नहीं दिखा सकते, जैसे कि आपने देखा होगा। आज भी मैंने कोशिश करी थोड़ा बहुत गांव दिखाने की, लेकिन सिंगल फ्रेम में गडीगांव को दिखाना is like a impossible thing, right. कि हम अगर चाहें ना तो एक कोने से कभी हम गडीगांव को नहीं दिखा सकते पूरा। इवन जैसे मेरा घर है गडीगांव के सीधा फ्रंट में, तो यहाँ से भी सिंगल फ्रेम में भाई गडीगांव पूरा का पूरा नहीं दिखता है। वो दरअसल ऐसा पहाड़ी के पीछे है ना, आधा हाइड हो ही जाता है। और जैसे अगर हम गडीगांव के गांव में भी जाते हैं तो इतना बड़ा एरिया में फैला है कि आपको अगर एक जगह से दूसरी जगह पहुंचना है तो भाई आधा घंटे से ज़्यादा लगेगा, मतलब ना इतना बड़ा फैला हुआ गांव है। तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं मतलब पूरा गांव नहीं दिखा पाए, लेकिन कोई बात नहीं है यार। लेकिन आगे चल के जब अपना चैनल अच्छे से ग्रो हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, तो हम ड्रोन शूट से अच्छी सी अच्छे तरीके से दिखाएंगे, मतलब गडीगांव को ना ड्रोन से अच्छे से शूट करेंगे, अपने घर से उड़ाएंगे। तीन किलोमीटर ही होगा ऑलमोस्ट, मुझे लग रहा है मेरे गांव से अगर मैं हवा में अगर कैलकुलेट करता हूँ तीन किलोमीटर से कम ही है। तो आगे चल के करेंगे, लेकिन अभी नहीं। तो अभी ऐसा करते हैं, इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करता हूँ। बार बार यार रोड में क्या दिखाना है ना, तो अभी ऐसा करते हैं इस ब्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं। होपफुली आपने ये ब्लॉग एंजॉय किया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस की अपडेट मिलती रहेगी। तो मिलते हैं कल के ब्लॉग में, तब तक के लिए take care and bye bye.